कांगड़ा जिला में कोरोना संक्रमण के तेजी के बढ़ते मामलों के बीच शनिवार से शुरू हुई शादियों और अन्य सामाजिक समारोह व कार्यक्रम जिला प्रशासन के लिए किसी बड़ी चुनौती से कम नहीं है। एक तरफ जहाँ प्रशासन द्वारा कोरोना की चेन तोड़ने के लिए लॉकडाउन सहित अन्य तरह की पाबंदियों को लगाया गया है, वहीं एक माह तक जिला में शादियों व अन्य सामाजिक समारोहों की बाढ़ आने वाली है, जो प्रशासन के समक्ष कोरोना को रोकने में चुनौती साबित होगी। जिला में 24 अप्रैल से 24 मई तक एक माह के दौरान 3000 से अधिक शादियाँ व अन्य समारोह के आयोजनों को लेकर जिला प्रशासन से मंजूरी ली गई है, जबकि अभी और लोग इन आयोजनों के लिए मंजूरी ले रहे हैं। ऐसे में ये आंकड़ा और भी बढ़ना तय है। उधर हालाँकि इस तरह के समारोह में कोरोना के चलते 50 ही लोगों के इकट्ठे होने की मंजूरी दी जा रही है, लेकिन इन नियमों को लोग कितना फॉलो करेंगे ये एक बड़ा सवाल है। शहरों में तो इन पर नजर रखी जा सकती है, लेकिन दूर दराज के गाँव में इस पर नजर रखना काफी मुश्किल है। हालाँकि प्रशासन ने पंचायत प्रतिनिधियों को इन समारोह पर चेक रखने के लिए आदेश दिए हैं, बावजूद इसके ये इतना आसान नहीं है। अब देखना ये है कि एक माह के दौरान होने वाले इन समारोह के दौरान कोरोना के मामलों की क्या स्थिति रहती है। वहीं अगर बात करें जिला में उपमंडल स्तर पर सामाजिक समारोह की करें तो 24 अप्रैल से 24 मई के बीच अब तक तीन हजार बानवे समारोह के लिए लोग मंजूरी ले चुके हैं। जिला के 15 उपमंडलों में से बैजनाथ से एक सौ पैंसठ, देहरा से तीन सौ उनसठ, धर्मशाला से 314, धीरा से 9, फतेहपुर से 155, इंदौरा से एक सौ छियासी, जयसिंहपुर से एक सौ सतासठ, जाली से 225, ज्वालामुखी से छिहत्तर, कांगड़ा से दो सौ चौरासी, नगरोटा बगवा से 203, नूरपुर से दो सौ छिहत्तर, पालमपुर से चार सौ छिहत्तर तथा शाहपुर से एक सौ सत्तानवे लोगों ने अब तक इन आयोजनों के लिए जिला प्रशासन से मंजूरी ले रखी है। वहीं कांगड़ा जिला के एडीएम रोहित राठौर ने बताया कि महज एक महीने के अंतराल में करीब 4000 शादियाँ होने जा रही हैं, जबकि कोरोना की दूसरी लहर ने सभी लोगों की चिंताएँ बढ़ा रखी हैं। शादियों में यूँ तो 50 लोगों को ही परमिशन दी गई है, फिर भी आंकड़ा इससे पार हो ही जाता है। ये न केवल शादी समारोह आयोजित करवाने वालों के लिए परेशानी का सबब है, बल्कि खुद प्रशासन के लिए इस पर अंकुश लगाना एक टेढ़ी खीर है। फिर भी अगर जिंदा रहेंगे तभी तो कुछ करेंगे कि स्थिति को मद्देनजर रखते हुए प्रशासन ने जो मैकेनिज्म तैयार किया है, उसके तहत हर जगह फ्लाइंग स्क्वाड की टीमें जाएँगी और छापेमारी करेंगी। जहाँ भी अव्यवस्था पाई गई उनके खिलाफ सख्त धाराओं के तहत मामले दर्ज किए जाएँगे। इसमें किसी तरह की रियायत नहीं बरती जा सकती है, क्योंकि अनुमानित एक शादी में चार शख्स भी पॉजिटिव पाए गए तो चार हजार शादियों में पहुँचने वाले हजारों लोगों की स्थिति क्या होगी, उसके बारे में सोचकर ही चिंता और बढ़ जाती है।
देखिए, ज़िला कांगड़ा में अभी जो मैकेनिज़्म है वो ये है कि जो हिमाचल प्रदेश सरकार का पोर्टल है Covid dot H P dot G O V dot I N उसमें एप्लीकेंट अप्लाई करता है और जो कुल संख्या अभी तक हमारे पास आज तक की थी वो तीन हज़ार बानवे जो है रिक्वेस्ट रिसीव हुई है शादी के बारे में। और जो मेन मुख्य जो तिथियाँ हैं वो 24, 25 और 26 अप्रैल की हैं जिसमें हमारी लगभग 1800 शादियाँ प्रपोज्ड हैं डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। ये संख्या बहुत ही ज़्यादा है और प्रदेश सरकार के इसमें गाइडलाइंस काफ़ी ज़्यादा क्लियर है कि 50 से ज़्यादा जो है किसी भी सूरत में चाहे इंडोर हो चाहे आउटडोर हो उसमें व्यक्ति नहीं होंगे। यही जो है मैकेनिज़्म को इस्टेब्लिश हमने ऑलमोस्ट हर एक सब डिवीज़न में किया है कि वो इस पर चेक भी रखें, लोगों से अपील भी करें और लोगों को अवेयर भी करें। हमारा जो इंटीग्रेटेड कंट्रोल रूम हर एक सब डिवीज़न पे है, वहाँ से जो है हर एक एप्लीकेंट को कॉल भी जा रही है और उनको पहले समझाया भी जा रहा है और इन्हीं सभी चीज़ों के चलते हम ये तो कम से कम एक्सपेक्ट कर रहे हैं लोगों से कि वो संख्या मिनिमल मिनिमम साइड पे ही रखेंगे, जिसकी वजह से जो कोरोना का स्प्रेड है वो रुक, रोका जा सके। चल में हर एक सब डिवीज़न पे फ्लाइंग स्क्वाड्स का गठन किया गया है। फ्लाइंग स्क्वाड्स जो है वो हर एक शादी में यहाँ से डायरेक्शंस हैं कि वो उसको चेक भी करें और अगर वायलेशन होती है तो उसमें उनके अगेंस्ट में कानूनी रूप से कार्रवाई भी जो है वो उनके अगेंस्ट अमल में लाई जाए। अपनी तरफ से जिला प्रशासन ने प्रयास बहुत ज़्यादा जो है वो अपने you know field agencies को मोटिवेट किया है कि वो लोगों को भी जो है वो सेंसिटाइज करें, अवेयर करें। ये जो लोगों से एक्सपेक्टेशंस यही हैं कि लोग जो हैं सरकार के दिशा निर्देशों की अक्षरशः पालना करें। अगर लोग अपने स्तर के ऊपर मैरिजेस में 50 से कम संख्या रखते हैं और सोशल डिस्टेंसिंग के नॉर्म्स को फुलफिल करते हैं तो डेफिनेटली ये जो हमारी सेकेंड वेव की जो स्पाइक है डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में, इसको हम 100% जो है वो रिड्यूस कर पाएंगे।
बाय the flying squad वगैरह जो है वो मौके पर पहुंचती हैं और लोग गिल्टी पाए जाते हैं, तो उनके खिलाफ किस तरह का प्रावधान जो किया गया है कानून?
देखिए, अभी जो धारा 144 जो है के तहत जो ऑर्डर किया गया है उसमें बहुत स्पष्ट दिशा निर्देश हैं कि ना केवल एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट बट जो भी सेक्टर ऑफिसर्स अपॉइंट किए गए हैं या फिर पीआरआईज भी जो भी डेजिग्नेटेड एज ए ऑफिशियल के रूप में डेजिग्नेट किए गए हैं वो भी इसमें कानूनी रूप से जो है उनके अगेंस्ट में कार्रवाई कर सकते हैं।